चलिए चैप्टर का नाम क्या है सर हमारा ब्रांच अकाउंट अब ब्रांच अकाउंट क्या होता है पहले देख लेते हैं हमारे स्लेवर्स का क्या पाठ है अब ब्रांच ना दो तरीके के होते हैं सर दो तरीके के कौन-कौन से ब्रांच होते हैं सबसे पहले तो ब्रांच क्या होता है यह देखिए और इसमें आप मैं ज़्यादा चीजे टाइम थोड़ी लोगा आपका आपको सबको पता है ब्रांच क्या है अब मैं सिरी सी बात करूँ तो जहाँ पर मैं रह रहा हूँ जहाँ पर हम रह रहे हैं यहाँ पर बहुत सारे सॉप्स ऐसे हैं जो कि फेमस है अगर मैं बड़ी बेसिक सी बात करूँ तो यहाँ पर सॉप्स फेमस की बात करूँ एक बिट्टू टिक्के वाला है वो भी फेमस है तो अब बिट्टू टिके वाले का जो में जगह है सिंपल से वर्ड में जगह जहां से अपना स्टार्ट किया था वह आप सबको पता होना चाहिए कहां का है वो रानी बाग का सबको पता कि में जो है रानी बाग और रानी बाग से फिर ये एक एनस्पी में भी है और एक रोहिनी में भी है तो हम जानते हैं जो में है वो में है और बाकी सारा क्या है उसके ब्रांचे से तो एक में जगह पर होता है जहां से बिजनस को औरीजन स्टार्ट किया जाता है और बाकी के जो छोटे खोल लेते हैं, दुकान खोल लेते हैं, वो क्या होता है, हमारा ब्रांच होता है, तो बड़ी सीरी सी बात है, ब्रांच का मतलब, इसमें ज्यादा और कुछ भी है नहीं, और ज्यादा दिमाग भी नहीं लगाना हमें, अब ब्रांच हम हिंदुस्तान में भी खोल सकते हैं, हि लेकिन कोई राठ के आपकी इस पॉर्न ब्राइँ वेक्षम 10 इसांपल लिया कि एक बिटी डवलू है सबने सुना होगा या गुलाब ले लो अटे बैसे घुलाब और हल्दी राम वगेरा का तो मिरेको पता नहीं भीया मियन ओफिस का है इनका तो पता है के भीया स्टार्टिंग से जब जाते थे तो बस ये रानी भाग में नजर आते थे और कहीं था ने इनका और स्पेशली ये लिख देते थे हमारी कोई ब्रांच नहीं है तो रानी बाग से बाद थोड़े दिनों बाद मैंने क्या उपजर्व किया कि अरे ये तो नेता जी सुभास पलेस में भी खुल गया एनस्प में भी खुल गया ये दुकान तो तो थोड़े दिन बाद नोटिस किया तो ये रोहिनी में भी खुल गया फिर नोटिस किया तो फिर ये मान लेते हैं CP में भी open हो गया वैसे पता नहीं है मेरे को CP का ठीक है ना CP में भी open हो गया थोड़ी दिनों बाद ऐसे notice किया तो जहां से इसने अपना business start किया था that is इसका क्या होगा head office थोड़ा accounts में नाम देंगे इज़्जद देंगे इनको उसे क्या बोलेंगे head office ठीक है और जहां जहां पर उसने छोटे छोटे अपने दुकान खोलें वो क्या होंगे branch होंगे अब यह branch पे और head office पे mainly जो कोई भी branch खोलता है ना अपना सारीगार अलग है सब कुछ अलग है ऐसा तो नहीं है कि वो अलग तो वो क्या करते हैं अपना जो उनका जो यूज करते हैं material वो माटीरियल के उपर टीयुट करता है कि क्या भीजेगा यानि सारा माल मटीरियल जितना भी यह वह यहां से भीजा जाएगा का भीजा जाता है इसले एक्जाम्पल लिया आप मैकडॉनल में चले जाओ की अपसी में चले जाओ सबका टेस्ट एक जैसा है ठीक है ना तो वही कहानी है अब बिट्टु टिक की आले ने बोला कि मैं लंडन में खोलूंगा यूके में यूके में खोलूंगा तो क्या इसे हम ब्रांच बोलें के आप ध्यान दो तो सर कौन-कौन से दो परकार के हो गया एक इन लेंड ब्रांच हो गया कि अब इन लेंड ब्रांच का मतलब क्या है सर देखो यह न वर्ड एक तो मैं सबसे बड़ा इंडिया के अंदर ना जो एजुकेशन सिस्टम है ना बहुत सिंपल चीजों को बताने के बजाए ना एक नया वर्ड दे देते हैं जिसमें से जो बच्चा समझ नहीं पाए जो बच्चा उस वर्ड को नहीं समझता तो उसके लिए मुसीवत बना रहता है इन लेंड ब्रांच का मतलब होता है कि जहां पर उसने अपना स्टार्ट किया वहीं कि अगर ब्रांच खोला जाए उसे इनलेंड ब्रांच बोलते हैं तो बेटोटी के अले ने कहां स्टार्ट किया रानी बाग यानि भारत के अंदर और यहां ब्रांच खोला जाएगा तो कुन सा होगा तो इसका बोल सकते हम इं Indian branch, अगर foreign एक खोले, तो उसे क्या बोलेंगे, foreign branch, फॉरण ब्रांच, तो सर, अब branch accounting सीख रहे है, ब्रांच accounting का मतलब अब ये branch है, N mein р Hankימ ब्रांच है, वहान से समान आया, ये लिखेगा, ये समान बेचे तो यह लिखेगा है यानि kind of ना हमें इसका पीएंडल तयार करना है एक परकार का हमें इसका क्या तयार करना है सर पीएंडल कैसे तयार होता है इधर खर्चे इधर इंकम और उस हिसाब से ठीक है अब कुछ बातें यहाँ पर भी होगी ट्विस्ट होगी जो कि हम अभी देख ने खोली है उसके अकाउंटिंग हम मारे स्लेबस में यह भी नहीं है सर बोला फॉरें ब्रांच बाद में पढ़ाएंगे अभी नहीं पढ़ा रहे हैं तो हमें कौन सा ब्रांच करना है इनलैंट या फिर इंडियन ब्रांच बोल सकते हो पहले क्लियर होना चाहिए कि हम सीख क बनाना है अब यहां पर दो तरीके के यह ब्रांच हो सकते हैं या तो यह पूरे तरीके से इस पर डिपेंडेंट हो यह इंडिपेंडेंट हो तो दो हो सकते हैं डिपेंडेंट का मतलब सारा काम यही कर रहा है अकाउंटिंग इसकी यही कर रहा है समान यही भेज रहा है अपना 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 सब कुछ क्या कर रहा है अपना तो अपना पी अडल भी भाई तू भी बना ले मैं क्यों बना हुआ हमारे में है dependent branch independent branch भी हमारे head office करेगा ठीक है अब head office कैसे कैसे treat करेगा जो भी उसको समान भेजेगा वो खर्चे में लिख लेगा यानि मान लेते हैं बड़ी सिंपल सी बात है सर एक पींडल बनाया यहां से क्या बेजेगा material ले भाई तेरे को टिक्की बनाना है आलू ले जा और उसके साथ दही ले जा जो भी बनाना है सारह एगदम same proper देगा यह यहांसे भेज दिया तो यह head office क्या करेगा मैंने क्या करा सार मैंने क्या करा गुट को क्या कर दिया सेंट कर दिया परचिस दों नहीं लिख सकते हैं क्या का गुण मेंने क्या कर दिया जान कर दिया इसके बाद यह ब्रांच के उपर समान और इस ब्रांच के उपर समान क्या होगा बनने लगे अगर टिकी इसने बना दिया उसके बाद क्या होगा यह बेचेगा अब मैं अब दूसरा इंकम का सोचते हैं इंकम तो कभी है, जो यहां से यह पैसे दे देगा, वही तो इंकम होगा, ठीक है न, तो जो यहां से पैसा देगा, अब यह पैसे दो जगा से ला सकता है, सरीए, या तो यह क्या कर सकता है, एक तो cash पैसा आएगा इसके पास, है न, एक तो पैसा कौन सा आएगा, cash आएगा, दूसरा अगर इसने उधार ही दे रखा है, उधार दे रखा है, तो उससे पैसा थोड़ी ना आया, अगर मैंने उधार दे तो नहीं, हाँ लेकिन उधार वालों से पैसे बाद में मिलेंगे, तो मैं एक कह सकता हूँ, collection from debtor, दो तरीके से पैसे आएंगे, और ये क्या करेगा daily, या तो ये मालिक चला जाएगा, अब टू टिक के अला नेता जीप है, दिखा भाई, कितना पैसा है, और लेके आ जाएगा अपना, और वो यहाँ entry कर देगा, cash receive, ठीक है ना, या फिर ये क्या करेगा, सारा पैसा इखटा करके बोलेगा, मैं मालिक हूँ, तुम वहीं से बताओ, मिर पास इतना टाइम नहीं है, कि मैं हर ब्रांच में daily जाओ, और फिर मैं पैसे वहाँ से drawer से निकाल के लाओ, जो उनका drawer होता है, जहां रखते हूँ, या तो फिर ये क्या करेंगे, वहाँ से पैसे भेज देंगे, तो जब ये पैसा भेजेगा ना, तो कोई बोलेंगे, remittance बोलते हैं, कोई चीज भेजना, तो अगर ये यहाँ से यहाँ पैसा भेजेगा, तो ये क्या होगा सर, remittance, ये होगा, remittance, अब remittance में क्या क्या आ सकता है, एक तो cash sales का पैसा आ सकता है, और दूसरा क्या आ सकता है, collection from debtor का पैसा आ सकता है, तो यानि total मिल आ के देखा जाए, तो हमें क्या prepare करना है, sir, p handle prepare करना है, p handle prepare कोन करेगा, sir, head office prepare करेगा, किस के लिए prepare करेगा, branch के लिए prepare करेगा, और branch के लिए इधर सारे क्या आएंगे, खर्चे और इधर सारे क्या आएंगे, इसके अलावा भी कुछ हमारा हो सकता है, point, अब एक चीज औ का पार्ट नहीं है क्या foreign branch हम सीखेंगे नहीं सीखेंगे तो उसी तरीके से देखा जाए तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि यह समान भेज रहा है और यह कर रहा है तो दिमाग में यही लेके चलना कि वहीं बिट्टू टिक्की वाला या हैड उफिस तरह करता धरता है उसी के एसाफ से चलेगा चैप्टर बहुत आसान है बहुत फिंपल सा चैप्टर है हमें पी इंडल बनाना है और पी एंडल ट्रेडिंग पीएंडल वाला नहीं थोड़ा सा अलग तरीके से बनाएंगे पी इंडल इसको और अगर यह हमें चीजे समझ में आ जाता है हमें डेटा गीवन होगा डेटा फिल करना हमारा ब्रांच इस तरीके से चलेगा तो चलिए मैं कुछ एक फॉर्मेट बता दूँ आपको फिर क्या फॉर्मेट फॉलो करने वाले हम तो यह है हमारा यानि सर आपने अभी बताया वो भी लिख दूँ एक डिपेंडेंट ब्रांच है डिपेंडेंडेंट का मतलब करता धरता कौन है हेड आफिस सब काम कौन करेगा हेड आफिस एक है हमारा इंडिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंड एक दो एक्जामपल रियल लाइफ के देख लेते हैं तो हमें थोड़ा सा समझ में आ जाएगा, जैसे मैं बात करूँ टाटा, ठीक है न, तो टाटा जो होता है न, काम करता है न, हमेशा इंडिपेंडेंट बिसिस पर काम करता है, उसके जितने भी यूनिट है, वो क्या कहता है, कि आप अपना करिए, अपना समान कहां से लाएंगे, सब कुछ आपका जिम्मेदारी है, तो टाटा के जितने भी ब्रांचिस है, या जितने भी उनके यूनिट है, यूनिट का मतलब टाटा टी भी है, और टाटा मूटर भी है, और टाटा पावर भी है, सब चीज है, तो जो टाटा टी वाला है ना तो रतन टाटा जी क्या कहते हैं यह टाटा टी तुम समझो कैसे चलाओगे हमें नहीं पता हम तो बस आइडिया दे दिया है बस वो तुम्हारी जिम्मेदारी है वहां का अलग एक CEO अपोइंट कर देगा वहां सब कुछ अलग-अलग अपोइं बाइंस है रिलाइंस डिपेंडेंट आप देखो कहीं भी होगा आप देखना कई बार कुछ भी आएगा जियो आएगा मुक्य संबानी खड़ा हो जाएगा तो मतलब वहर किसी को चला रहा है वह उसके जितने भी यूनिट है ना वो डिपेंडेंट एक तरीका से किसके मोटर में कुछ भी आएगा तो कभी भी रहतन टाटा नहीं बोलेगा जो टाटा मोटर वाला परसन है जिसको बनाया है CFO में परसन वह आके बोलेगा कि ऐसी ऐसी दिक्कत चल रही है तो इसी तरीके से बड़े सारे एक्जांपल्स हैं जो कि हमारे डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वालों का अब हमारे पास एक मेनेजर को बोला कि हम एक जिगा भी तेरी अब इसलिए पांच लाग यह तेरी दस लाग महीने की कर देंगे तेरे पांच को एक नया ब्रांच खोल के दे रहे हैं और उस ब्रांच को बना देते हैं कितम जर्नल मेनेजर तेरे बिणा वहां पर कुछ नहीं होगा होगा करेगा काम उसने वह लहां कर आँगा आप इसलिए कई बार जाओगे ना तो कई ब्रांचों के अंदर फ्री अकाउंट, जीरो बैलेस अकाउंट खुल रहा होता है और करीब ब्रांच में नहीं खुल रहा होता है ठीक है ना तो वो क्यों होता है वहाँ के मैनेजर की रिस्पॉंसलिटी है पहले क्या करेगा zero balance पे खोल भाई क्योंकि जो head office है उसने बोल दिया तु जो मर्दी कर मेरे को तो 500 क्रोट रुपे का business चाहिए बात खादम तो zero balance पे खोल इतने पे खोल जैसे भी खोल मेरे को 500 क्रोट रुपे का business देना है तो वो क्या करता है इसी हिसाब से उसको customize करता है तो जितने भी हमारे banking के ब्रांच है सारे independent ब्रांच होते हैं हर ब्रांच का एक fix होता है कि भाया तेरे को ब्रांच दिया गया है और यहां से त dependent में क्या होता है चेन होता है पूरा और dependent के अंदर क्या होता है कि हम ही सब कुछ involvement लेते हैं उसके अंदर तो हम करेंगे सर dependent ब्रांच dependent ब्रांच सर dependent ब्रांच के अंदर भी कितने type के account बनाएंगे कुछ यह तो बता दे हो यानि सर मैं यहां पे independent के आगे क्या करूँ cross foreign branch के आगे क्या करूँ cross समझ मैं इस बता आपको इसे हमें नहीं पढ़ना अब dependent ब्रांच जो है इसके अंदर questions हमें finally क्या निकालना है examiner पूछेगा dependent ब्रांच है यह ब्रांच है वो ब्रांच है ऐसा ऐसा हो रहा है वैसा वैसा हो रहा है आप इसका profit and loss बताइए बस examiner यह पूछेगा तो भाईया profit and loss निकालने के दो method है इसके निकालने के वह दोनों method में से कोई से भी आ जाता है एक है हमारा सर टेटर सिस्टम टेटर सिस्टम ठीक है न एक है डेटर सिस्टम और एक है सर स्टॉक डेटर सिस्टम एक है सर स्टॉक डेटर सिस्टम एक है स्टॉक डेटर सिस्टम और एक है स्टॉक डेटर सिस्टम दो सिस्टम हो गए न हमारे एक है स्टॉक डेटर सिस्टम और एक है डेटर सिस्टम पहले हम debtor system करेंगे और फिर उसके बाद करेंगे हम stock debtor system जब ये दोनों पार्ट हम complete कर लेंगे दोनों को समझ लेंगे और 4-4-5-5 सवाल इस पर कर लेंगे चप्टर हो जाता है खतम हमारा समझे बात तो हम पहले कौन सा करने जा रहे हैं sir पहले करने जा रहे हम debtor system पहले हम करने जा रहे है debtor system तो चलिए debtor system होता क्या है और कैसे काम करता है ये देखेंगे लेकिन मजे की बात पता कि methods है कभी भी किसी चीज के method change होते है तो answer पर फरक नहीं पड़ता generally 99% अब आप 2 प्लस 2 4 कर लो 2 into 2 कर लो 4 method change कर दिया ना तो उसमें answer हमारा फरक नहीं तो जो इससे profit निकलेगा वही profit किससे निकलेगा इससे निकलेगा बस करने का way बदल जाता है जैसे provision for depreciation या normal depreciation दोनों अलग अलग तरीका है करने का लेकिन answer क्या निकलेगा दोनों में सेम निकलेगा समझ माई बात आपको तो यह हमारा method डेटर सिस्टम डेटर सिस्टम में हम बनाते हैं एक branch account अ एक बना रहे हैं हम इसका नाम है branch account ठीक है ना इसका नाम है branch account और मैं थोड़ा सा समझाने के लिए एक तरीके से पी एंडल है क्योंकि branch chapter है इसलिए हम पी एंडल को नया नाम दे रहे हैं branch account के नाम से इस account का main purpose क्या होगा profit या loss निकालना finally अगर इधर निकलता है तो क्या निकलेगा profit और इधर निकलता है तो क्या निकलेगा loss लेकिन यहां पर को ट्रेडिंग व्रेडिंग वाला कोई चक्कर नहीं है सबसे पहले सर यहां पर particular amount और इसके अंदर भी दो methods है एक है हमारा IP price पर एक है बिना IP price पर तो हम अभी simple वाला कर रहे हैं IP वाले को हम कल देखेंगे कि IP price क्या है यह IP का मतलब यहां पर क्या रहने वाला invoice price पर अब देखो मैं एक बात आप से simple पूछना चाहता हूँ आप इसको ध्यान से समस्ते जाईएगा सुनते जाईएगा अगर मैं यहां पर लिखूं building पांच लाग का और यहां पर फिर मैं लिख दूं building साड़े चार लाग का एक तो यह तरीका है तो यहां building पांच यहां building साड़े चार यानि यह शुरू में इतने का था और लास्ट में इतने का था मैंने लो इसको लिख दिया opening और इसको लिख दिया मैंने closing तो ultimately 50,000 रुपे इस account के अंदर कितना reflect हुआ 50,000 अगर मैं यहां भी पांच लिखूं यहां भी पांच लिखूं तो account कोई मतलब भी नहीं बनता अभी देखा जाए तो account में कितना reflect हुआ 50,000 रुपे इस side जादा है इस side हमारे 50,000 रुपे जादा है और मैं यह भी बोल सकता हूँ कि 5,000 का समान है अब बच रहा है 4,50 का तो इसका मतलब बीच का difference क्या लग दिया होगा depreciation बीच का difference क्या लग दिया होगा और सिर्फ मैं यह दो balance लिख देता हूँ तब इधर 50,000 रुपे दिख रहा है आपको दिख रहा है इधर 50,000 क्योंकि 4,50 सा 4,50 तो cancel होगा बचा इधर extra कितना तो यहाँ पे पी एंडल तो बना रहे तो depreciation दिखाने का थोड़ा सा style बदल गया है क्या बदल है सार हम यहाँ पे assets का opening balance लिखेंगे और assets का क्या लिखेंगे automatic depreciation इसमें reflect समझ रहे हो बात तो यहाँ पे हम सारे का सारे assets का opening balance लिखने वाले हैं सारे का सारे का मतलब किसका जैसे 2 opening balance 2 opening balance में क्या रहेगा आपका stock का balance आपका machinery का balance आपका debtor का balance आपका cash का balance आपका other assets का balance other assets में कुछ भी हो सकता है prepaid expense हो सकता है और building हो सकता है machinery हो सकता है computer हो सकता है कुछ भी हो सकता है तो मैंने other assets लिख दिया तो समझ जो इसमें सारे assets आ सकते हैं इनके क्या लिखें मैंने इधर Sir opening balance लिखें क्या लिखें इधर और इसे internally total करिए या बाहर लिखें वो आपकी इच्छ है totally depend on you और इसको total करके यहां दिखा देंगे कोई दिक्कत Sir इसका impact इस account में तब तक नहीं दिखेगा जब तक कि आप इसका closing balance भी ना ले लो तो मैं क्या करूँगा यहां पे closing balance भी लिखूँगा Buy closing balance Sir closing balance किस-किस का होगा जो यहां दिख रहा है सब का closing होना चाहिए भीया अगर आपने यहां stock लिखा है तो stock का भी closing होना चाहिए बसरते condition वो है कि आपका stock है यही नी तो closing कहां से लिखोगे आपने machinery लिखा तो machinery का closing होना चाहिए तब ही depreciation reflect होगा अगर machinery आपने बेच दिया तो यहां दिखी गई नी यानि सभी का एक एक करके आपका पहला target होगा closing लिखना ढूंड ढूंड के तो मैंने stock का भी लिख दिया मान लेते हैं मिरे पास सब का बचा हुआ है मैंने machinery का भी लिख दिया है ना machinery के बाद मैंने debtor का भी लिख दिया debtor के बाद मैंने किसका लिख दिया Cash का भी लिख दिया और मैंने Other Assets का भी लिख दिया पहले बताओ, इतनी बात समझ में आ रही है आपको अगर आपको इतनी सी बात समझ में आ रही है, तो मतलब आपको uedठीक ठाक समझ में आ रहा है कि हम कर क्या है अगर इसको समझ ही नहीं हा रहा है, यानि सर सारे के सारे assets और उसका closing balance अगर liability हुआ तो उसका भी इधर लिख लेंगे और उसका closing balance कि इधर जाएगा इस सब्सक्राइब कितना आसान chapter है नहीं तो buy side में क्या लिखेंगे? buy आपका opening opening liability और मैंने opening liability का नाम नहीं लिखना चाहता क्योंकि सवाल में बहुत rare पूछा जाता है और to closing closing liability अब सर ओपनिंग liability में क्या हो सकता है? outstanding rent हो सकता है outstanding salary हो सकता है आपका और creditor हो सकता है आपका तो यही सारी चीजे हमारे होते हैं क्या liability जितने भी देखें तो इधर आएगा मैंने एक simple सा word लिख दिया opening liability और इधर आपके question में 99% chances मानके चलो liability वाला portion नहीं होता है सरफ किसका portion होता है हमारा assets का portion होता है ठीक है न अब हमें क्या है कि भाया इनके जो है न आपके type अब stock का closing stock बनाने के लिए या debtor का closing ढूंडने के लिए cash का ढूंडने के लिए या machinery का ढूंडने के लिए इन सब का मुझे एक calculation बिठाना पड़ेगा मैंने बोला कि भाया machinery शुरू में था पांच लाग का और मैंने नीचे closing ना बता के मैंने बोला debt लगेगा 10% तो closing बताओ कैसे बताएंगे बताओ closing के आएगा depreciation को minus कर देंगे यानि कितना 4,50,000 तो ये चीज आपको करके फिर calculate करके दिखाना होगा कभी भी आपको closing balance अभी का नहीं मिलने वाला तो closing balance आपको बनाना होगा ठीक है ना तो assets का तो इसका आपने directly कर लिया या तो इसका आप क्या करिए account बना लेजिए अगर आपने account बना के करना है तो account बना के कैसे करेंगे ये बनेगे हमारा machinery account two balance कितने का है पांच लाक और by depreciation पचास अजार by balance cd चार पचास और आप क्या करेंगे ये वाला cd उठाके यहां पर दिखा देगे समझ रहे हैं एक तो यह तरीका है अगर बोल रहे हैं अगर सवाल में कहता है कि आप बनाई है तब तो mandatory हो जाता है लेकिन यह mandatory नहीं लेकिन कुछ आपको बनाना ही पड़ेगा नहीं तो आपका मतलब के नहीं निकलेगा जैसे कि आपका debtor का closing balance निकालने आपको आना ही चाहिए तो इसके help करने के लिए यानि opening से closing बनाने के लिए कुछ जो complication create कर सकता है वो कर सकता है debtor तो उसका separate account भी सीख लेंगे हम और बना भी लेंग कि कौन सा method चल रहा है सरी है दो method बताये तो याद है भूल गए डिपेंडिंग method कौन सा होता है हाह विदाउट IP IP नी देखो कितनी जल्दी भूल रहे हूं सर दो method बताये थे देखिए और stock हम कर कुन सा रहे हैं अभी debtor system चल रहा है ठीक है अभी चल रहे है debtor system इधर आएगा particular amount particular amount ठीक है अब debtor account बनाने सीखते है debtor account मेरे को तो कोई भी account बनाने बोले तो मुझे ज़्यादा समझ में पता है कैसे आता है मैं कैसे सीखता हूं बनाना सोचता हूं सबसे पहले यह पता करो यह assets के liability है अब अगर मुझे समझ में आ गया कि यह assets है तो इसक का BD इधर लिख लूँगा CD इधर लिख लूँगा अब जिधर से BD है उधर से बढ़ जाता और जिधर CD उधर से घट जाता है इसका simple सा logic है तो debtor account मैं तो मानता हूं assets है आपको भी लगना चाहिए क्या है assets इस यहाँ पर क्या लिखेंग है balance BD और इस side में क्या आएगा balance CD और maybe possibility है कि यह balancing figure हो, maybe possibility है कि यह क्या बने हमारा balancing figure यहाँ से क्या क्या निकलेगा मैं underline कर दूँगा सर अब घटने के क्या क्या reason है, मेरा पैसा लेके कोई भाग गया, bad date तो घट जाएगा, है ना, अगर मेरा पैसा लेके कोई चला गया तो घट जाएगा, फोड़े pen को ठीक कर लेता है बाइ बैड डेट, ठीक है ना, जी यह लिख लिया, एक तो यह तरीका, और बताओ डेटर क्यों घट सकता है उससे पैसे मिल जाए, अगर वो पैसे देगा तो घटेगा ना, तो किदर लिखेंगा अगर डेटर से पैसे मिलेगा तो बताइए buy side में, बड़ा simple सा है, account तो इतना आसान है ना, बस समझने की चीज़े होती है अब buy side में आपको cash मिल जाए, या फिर check मिलेगा तो क्या लिख देंगे यहाँ पर, bank ठीक है न, उस समझ में आ जाएगा, और सब कब घट सकता है, डेटर को discount दे दो buy discount और एक बात ध्यान रखना है, discount को न, हम allowances भी कह देते हैं कई बाद, discount को हम आगे आएगा यह कहानी के अंदर, ठीक है, allowance भी बोल देते है, discount को, नया शब्द है, ठीक है, और कम हो सकता है, debtor मैंने आपको समान भेजा, आपने वापसी कर दिया, याद, तो क्या होगा, debtor क्या हो जाएगा, कम, यानि, by, return, ठीक है, और debtor कम कब हो सकता है, आपको br वाला concept थोड़ा सा कभी कभी याद होगा, कि अगर, जैसे मैंने उधार माल बेचा, उधार माल बेचने के बाद, आ लेखिन वही मैंने क्या करा, आपको बोला के लिखवा के लिए, तो वो क्या बन जाते है, br बन जाते है, मालनो, मैंने आपको धार माल पांचा लाक रुपे का बिचा, that is debtor, आपसे मैंने लिखवा के लिए लिए 2 लाँक का, तो debtor पता कितने का बचा, 3 लाँका, और 2 ल यह बहुत consistent लग रहा है यह समझ में आ रहा है आ न ठीक है कि चलिए बस और तर बढ़ने का reason क्या है बढ़ने का reason मताई गटने का तो पता देलें बढ़ने का पता दो हम उधार माल बेचते जाएंगे बेचते जाएंगे बेचते जाएंगे और डेटर बढ़ता जाएगा यानि क्रेडिट क्रेडिट और क्या बढ़ने का रीजन बीर डिसानर्ड हो जाएंगे तब ही बढ़ सकता है लॉजिक लगा आपसे मैंने गिरिंटी लिया तीन लाग के डेटर हो गए और आप गिरिंटी फेल कर जाओगे बुलेगा तू फिर से क्या बन गया डेटर बन गया जोड देते हैं यानि बीर डिसानर्ड वैसे इतने ज्य बना लिया तो एक्जामनर ना इससे आपसे दो ही तीन चीजे चाहेगा और एक्जामनर आपसे दो तीन चीजे क्या चाहने वाला है सर एक्जामनर आपसे दो तीन चीजे एक तो ये चाहेगा ठीक है एक तो ये निकलवाना चाहेगा आपसे और सर और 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 भी कुछ निक करवाना चाहेगा आपसे ठीक है ना पहले यहां तक देखे कोई डाउट कि बच्चे पूचे रहे हैं सर किस चीज की एंट्री है मैं बताओ ना मेरे को इसमें थोड़ा सा मजासा नहीं आ रहा क्योंकि बहुत कंजिस्टेड है तो इसको थोड़ा बड़ा कर देता है होगा जिनता मत करो अब ठीक ठीक लग रहा है तो बच्चे पूचे सर यह कैस किसना जो डेटर से पैसा मिलेगा वो क्याश होगा करें और एक चीज्थहा हमें पता ना कई बार गलती कर देते आब बताओ tourism for doubtful डेट से debtor कम होते है अब बढ़ोज़न was doubtful day बताओ provision for doubtful debt क्या उससे debtor कम होता है कभी नहीं होता तो मैं specially note लिख रहा हूँ provision देखे आपके मन में जितने भी doubt होंगे मैं सारा उहीं पर लिख देता हूँ बस आपको patience रखना provision for doubtful debt not not record in debtor account will not record तो आप हमेशा याद रखिए provision for doubtful debt को हमारे debtor कम नहीं होता अब मान लेते हैं मुझे आपसे लेने fees लेनी है मान लेते 5000 रुपे मुझे आपसे fees लेनी है और मैं सोचा हूँ यह पैसे लेके भाग सकता है कैसा थोड़ी मेरा debtor कम हो जाएगा debtor तो मेरा 5 ही रहेगा जब यह भाग जाएगा तो मेरा debtor कम होगा समझे तो provision क्या अंदाजा है तो अंदाजा से कभी भी provisioning करने से हमारा फरक नहीं परता लेकिन accounting के अंदर पहले भी हमने अक्सर final account में करते क्या थे debtor से minus कर देते थे तो हमारे दिमाग में रहता है कि इससे भी debtor minus होता है और जैसे ही provision दिखता है बच्चा फट से इसके अंदर डाल देता और आंसर गलत हो जाता है इस बात को धियान रखना provision for doubtful debts इसके अंदर नहीं आएगा ये समझ में आए चलिए सर आपने इतना सारा बनाया है इसमें से क्या इस्तमाल करेंगे कि जो branch branch के जितने भी employee है वो दिन बर समान से पैसा ही खटा करेंगे और वो पैसा ही खटा करके दे देंगे कहां ले जाके तो यह हो गया है तो यहां पर पैसा दो ही जगह से आ सकता है एक आ सकता है हमारा cash sales से है ना और एक आ सकता है collection from debtor दो ही जगह हो सकता है cash sales और collection from debtor तो cash इसको थोड़ा collection from debtor और कोई भी source होगा न यहीं आएगा सर वो और यह total आगया सर इस account से हमने क्या निकाला यह क्या है सर that is collection from debtor collection from debtor तो सर यह account बनाने का एक तो यह purpose है क्योंकि इसमें अगर आपको collection from debtor नहीं दे रखा तो इस account को बना के निकाल सकते हैं इसका मतब सर यह भी balancing figure हो सकता है और इसका account बनाने का सिर्फ दो ही उद्देश है इस account से यहां पर अगर यह दोनों चीज़े आपको दे रखा हूँ question में तो इस account का कोई value नहीं है लेकिन examiner फिर भी बोले debtor account बनाओ तो बनाना पड़ेगा अगर examiner नहीं बोलता कुछ भी और यह दोनों बाते आपको मिल जाए तो हम इसमें से कोई चीज़ और इस्तमाल ही नहीं कर सकते सर सिंपल सी बात है समझ में आई बात आपको अब कुछ बच्चे बोलते हैं सर बै अब बैडडेट्स हो गया यह खर्चा है तो आप इसको भी दर दिखाओंगे क्या मैं बोलूगा मैंने दिखा दिया को बैडडेट्स बताओ दिखरा है आपको इस account के अंदर अदर अब मान लो ध्यान दो मेरे पास शुरू में data थे 500 और सुरूपे बैडडेट्स हो गया है इसके अंदर और वो मैंने सर्फ क्या दिखाया है तो जब आप किसी assets का opening और closing balance जब लेते हो तो उसके बीचन में जितने भी काम होते हैं वो चीजे दिखा चुके हो आप अकाउंट के अंदर क्या sales return दिखाया है दिखा दिया सर क्या आपने यहां पर और भी कोई जितने भी काम हुए सब कुछ सारी चीजे हम इसके अंदर दिखा चुके हैं तो इस account में आने आला बेड़ेट क्या यहां पर आएगा नहीं आएगा सर discount दिखा दिया आपने बताना discount दिखाया नहीं दिखाया मैंने opening balance लिया और कौन सा balance लिया और closing balance निकाला कैसे होगा इन सभी को माइनस करके तो जो इनके बीच का difference होगा तो यह तो सब माइनस होई गया ना तो मैंने discount इसमें दिखाया होगा नहीं में नहीं है लेकिन आप ध्यान से सोचो ना तो इसमें रिफ्लेक्ट हो चुका है कि अब सर यहां पर खर्चे खर्चे अब खर्चे दो परकार के होते हैं ध्यान दीजिएगा सब दो परकार के खर्चे कैसे एक खर्चे हेड ऑफिस बोलता है मैं पेमिंट कर रहा हूं एक खर्चा ब्रांच बोलता है मैं पेमिंट कर रहा हूं दो खर्चे हो सकते हैं या तो खर्चे का पेमिंट हेड ऑफिस करेगा या खर्चे का पेमिंट ब्रांच करेगा समझो अब बिट्टू टिक्की वाले पर मैंने जो था 49,000 रुपए रेमिटेंस कितना है मेरे पास 49,000 रुपए समझ मैं भी बात तो इसको बोला जाएगा खर्चा किसने पेमिंट किया ब्रांच इटसल कर रहा है पेमिंट यानि वो क्या करता है अब डेली क्या करता है 50,000 की सेल होता है 1000 रुपए पहले ही रख लेता है और बोलता है यह possible वो सारे पैसे आते जाएंगे आते जाएंगे फिर मैंने उसको दिया तो अब ध्यान देना समझने वाली चीज है समझोगे तो बहुत अच्छी चीज है थोड़ा डिटेल में मैं जा रहा हूं कुछ बच्चों को बोरिंग भी लगेगा क्योंकि जो थोड़ा फास् पचास अजार आना था मैंने यहां लिखा कितना पचास और मैंने बोला हफ्ते बाद तरको सेलरी दे दूँगा मान लेते हैं हफ्ते का सेलरी कितना हो गया यहां पर यह मान लेते हैं कि मैं तरको बाद में सेलरी दूँगा और एक हजार रुपए तो मैं यहां जाएगा मुझे और फिर अगर मैं 1000 दिखा देता हूं तो अकाउंट के अंदर कितना दिखाए 48 तो वह गलत हो जाएगा न तो इसका मतलब जो head office खर्चे देगा उसको तो यहां दिखाना है और जो branch पहले से cut कर लेगा वो नहीं दिखाना समझ मैं यहां यहां पर खर्चे कौन से होंगे तारे head office से expense बाइ head office head office को नहीं थोड़ा मैं simple सब्समें लिख रहा हूं एच्चो ठीक है ना head office सर जो वह payment करेगा सर वही आएगा सर अब वह आपको decide करना है question को decide करना है और उसमें आप कैसे समझदारी दिखाते हो तो यहां पर salary कि रेंट जर्नल एक्समेंस और जर्नल एक्समेंस के बाद अधर एक्समेंस लिख देते हैं ज्यादा लिखने की जोरत है नहीं आपको तो पता ही यह सारे खर्चों के ना जर्नल एक्समेंस इधर आ गया अ बाकी के खर्चे तो आप जानते ही हो सकता है यहां तक समझ में आ रही है सारी बात क्लियर है सर यहां पर एक एक्समेंस मैंने नहीं लिखा है मैं जिसकी बाद में चर्चा करने वाला हूं पैटि के खेंस और मैं पहले बताओंगा पैटि के ठीक है पैटी केश और इधर भी आजएगा पैटी केश और इधर का आइटम पूरा हो गया सब कुछ आ गया अब रह गया इधर अब ऐसा हो सकता है एक डिटर मुझे रिटन कर रहा है दूसरा हो सकता है कमने खुद एड़ ओफिस को मतलब से से कोई ले ना देना नि है हमने खुद हेड़ आफिस को बुला भाब कराब कराभा आए था क्या लिखेगा क्योंकि head office के लिए क्या एक खर्च है तो वो इधर क्या लिखेगा goods sent और जब हम head office को वापसी करेंगे समान तो हम इधर लिखेंगे goods return जो main points होगा इसका तो सर यहां पर मैं जगह बनाने जा रहा हूं चलिए बन गई जगह यहां पर ठीक है अब मैं यहां बेटा लूँगा क्या goods sent आपको समझ में आ रहा है goods sent का मतलब क्या मैं bit to tick की वाला head office हूँ जब मैं समान भेज रहा हूँ तो send ही तो गर रहा हूँ तो goods sent और goods जो मैं इसको भेज रहा हूँ मेरे लिए क्या एक खर्च है इसलिए इधर अब उसने क्या करा उधर से भेज दिया मुझे customer नहीं भेज रहा हूँ कौन भेज रहा है रांज भेज रहा है तो इधर by return to ho return to ho ho मतलब head office समझ में यहां तक कोई दिक्कत बस इतना हमें account के अंदर लिखना है और इस account की मदद से हम क्या निकाल लेंगे सर इस account की मदद से हम क्या निकाल लेंगे इस side में to profit और आपको पता इधर निकलेगा तो क्या होगा loss मैंने account सरिफ कौन सा बनाया है debtor जो थोड़ा complicated रहने वाला था वो बना दिया और इसके अंदर कौन कौन से बन सकते है सर इसमें से cash account बन सकता है machine बन सकता है stock बन सकता है ज इससे related ज्यादा information होगा उससे related हम बनाएंगे बताइए collection from debtor यहाँ पर आगया न क्याश हाँ बिल्कुल collection उसमें है लेकिन हमें यहाँ पर sales भी तो दिखाना है तो sales तो हमें अलग से दिखाना ही पड़ेगा अगर मैं opening debtor लूँ और closing debtor लूँ तो सब हट गया उसमें से लेकिन इसमें से क्या क्या हट गया क्या क्या आपने यहाँ पर हटा दिया आपने bad dates उसमें से minus कर दिया, आपने सब कुछ minus कर दिया, आपने collection from debtor भी minus कर दिया, तो भई है collection from debtor तो मुझे यहां दिखाना ही है, इसलिए हम इससे दिखा रहे चलेगा, नहीं, नहीं दिखाना, वो कभी provision नाम की कोई चीज है नहीं दुनिया में, वैसे actuality में, वो सरफ company अपने हिसाब से माने लेती है, बाकि law हमें कभी भी allowed नहीं करता, अगर provision for doubtful debts अगर ऐसा कुछ allow करने लगे न, तो मैं पता क्या करूँ, वैलिंचीट में लिखू 500 करोड रुपे का debtor, और P&L का debit में लिखू 500 करोड का provision, profit हो गया, zero, सरकार देखती रह जाएगी, हो सकता ह जिकली सोचो, सरकार को क्या चाहिए, टेक्स चाहिए, और मैंने क्या करा, debtor बनाया 500 करोड और प्रोविजन दिखाया 500 करोड, profit आगया, अंडा, सरकार को कुछ नहीं मिला, क्या हो गया, तो government तो मनाई करती है, वैया, प्रोविजन नहीं होता, लेकिन कुछ accounts के, कुछ करके और debit credit को match करके चलना पड़ता है, ठीक है ना, तो यहां तक समझ में आए, तो यह था हमारा debtor account, branch account जिसमें से हमने P&L account और जो भी निकालना था, हमने निकाल दे, clear, correct, कोई दिक्कत, कोई परिशानी, कोई दिक्कत नहीं, तो इसको मैं भी PDF आपको भीज़ दूँगा अभी हम इसपे सवाल तो नहीं कर रहे है, कोईशन तो नहीं कर रहे है, कल वाली class जो साड़े 6 बज़े है, definitely इसपे कोईशन करेंगो, और ये वाला system, कल Monday है ना, 6 बज़े है, हाँ तो 6 बज़े है, तो उसके अंदर ये खतम हो जाएगा, definitely सर, good sent की entry एक बार, और good sent का मतलब जो head office समान ब्रांच को भेजेगा goods, material बेचने के लिए उसे good sent कहेंगे, शायद जो बच्चे late join हुए ना, भी upload भी हो जाएगी वीडियो, तो आप ना उसको देख लेना, ठीक है, तो ये branch account का basically अभी हमने format किया है, format के बाद ना, हम practical question भी देखेंगे, तो वो आपको फिर समझने आने लगेगा,